studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनली आप कह सकते हैं लोकसभा चुनाव 2024 का आगाज हो चुका है, क्योंकि जो चुनाव डालने की पहली तारीख है वो तो नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल है, लेकिन देश की सबसे बड़ी दो पार्टीज BJP और Congress, उन्होंने अपना जो मैनिफेस्टो है वो जारी कर दिया है। ऑल्दो Congress ने पहले ही जारी कर दिया था, लेकिन मैं वेट कर रहा था कि BJP का भी आ जाए तो दोनों को एक साथ मैं करके आपको दिखा सकूं, क्योंकि अगर आप डेटा देखोगे तो बहुत सारे हैं। कई लोग शायद समझ नहीं पाएंगे कि यहां पर क्या गारंटी दिया गया है मोदी जी की तरफ से, क्या राहुल गांधी जी की तरफ से, लेकिन यहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में, जैसे महिलाओं के लिए क्या यहां पर बोला गया है, यहां पर जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए क्या है, जो विद्यार्थी हैं, यूथ हैं उनके लिए यहां पर क्या है। तो अलग-अलग कैटेगरीज में 10 बड़ी बातें हम इसमें करने वाले हैं ताकि आपको एक क्रिस्टल क्लियर आइडिया मिल सके किस पार्टी ने क्या यहां पर बोला है। यहां पर इस वीडियो में मैं किसी प्रकार का जजमेंट पास नहीं करूंगा, लेकिन मेरा मकसद ये होगा कि सही जानकारी कंपैरिजन के तौर पर आपको सिंपली बता सकूं और उसके बाद आप जो चाहें वो डिसाइड कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको यह भी बता दूं कि आज आखिरी डेट है हमारे सेल का। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसमें पूरी प्रिपरेशन कराई जाए, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको मिल जाएगा। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और यूज करना है कोड ANKITLIVE, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए इस सेल के दौरान। 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो उसका ये वाला बैच है, 2026 की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा लॉन्ग टर्म बैच है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हुआ है। देखिए कल की ही बात है, पीएम मोदी जी के द्वारा BJP का जो मैनिफेस्टो है जिसका नाम दिया गया संकल्प पत्र, ये रिलीज किया गया है। Congress पार्टी ने अपना जो मैनिफेस्टो है वो फिफ्थ ऑफ अप्रैल को ही रिलीज कर दिया था, 10 दिन पहले। जहां तक BJP का सवाल है, उनका यह कहना है कि हमारा टारगेट है 370 प्लस सीट्स और जो उनका गठबंधन है एनडीए, वो चाहते हैं कि 400 से ज्यादा सीट्स मिले। वहीं Congress अगर आप देखोगे तो वो BJP को चैलेंज कर रही है विथ ऑल अदर पार्टीज। आपको पता है यहां पर जो इंडिया ब्लॉक है वो बनाया गया ऑपोजिशन की तरफ से। तो देखते हैं इसको लेकर क्या होगा। नाइनटीन्थ अप्रैल को जो चुनाव का डेट है, इलेक्शन है, वो स्टार्ट हो जाएगा और फाइनली जो रिजल्ट है वो फोर्थ ऑफ जून को आने वाला है। तो चलिए जो मैनिफेस्टो है देखिए काफी इंपॉर्टेंट होता है, कौन सी पार्टी क्या कहती है। तो सबसे पहली चीज यहां पर हम देखते हैं क्या बोला गया है। अगर हम बात करें टाइटल की, थीम की, तो जो BJP पार्टी का थीम है उनका बेसिकली चार चीजों पर आपको फोकस देखने को मिलेगा। ऑल्दो उन्होंने टोटल 14 promises किए हैं, मैं आपको एक एक करके आगे बताऊंगा, लेकिन जो चार मेन पिलर्स हैं BJP के मैनिफेस्टो में, एक है महिलाएं, दूसरा यूथ, तीसरा है आपका अंडर प्रिविलेज जो लोग हैं, फिर चौथा है फार्मर्स। वहीं अगर हम Congress की बात करें तो वहां पर जो उनका पूरा न्याय पत्र है उसमें आपको भारत जोड़ो न्याय यात्रा आपको देखने को मिलती है और इनका जो पिलर्स है वो बेसिकली 5 पिलर्स ऑफ जस्टिस बोला गया है। और ये किनको जस्टिस देने की बात है, ये है युवा न्याय, नारी न्याय मतलब महिलाओं के लिए न्याय, किसान न्याय मतलब फार्मर्स के लिए, श्रमिक न्याय जो लेबरर्स हैं, और साथ ही साथ हिस्सेदारी मतलब कि यहाँ पर हर एक वर्ग की जो हिस्सेदारी है उनके लिए यहाँ पर क्या न्याय लाया जाए। और इसके अंदर Congress पार्टी ने बेसिकली 25 गारंटी रखी है, जैसे महिलाओं के लिए कुछ गारंटी, उनको हम 1 लाख रुपए देंगे, तो इस तरह की अलग-अलग चीजें हैं। तो चलिए सबसे पहले अब यहाँ पर देखते हैं कि यंग वोटर्स के लिए क्या है। देखो यंग वोटर्स बहुत मायने रखता है, क्योंकि पहली बार वो वोट कर रहे हैं, अपने समझ से वोट कर रहे हैं, तो उनके ऊपर इन्फ्लुएंस ज्यादातर पार्टीज डालना चाहती हैं। और इस बार की मैं अगर आपसे बात करूं, जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं 18-19 साल के, इनकी संख्या 1.8 करोड़ के आसपास है। तो BJP की तरफ से बोला गया है, एक तो सबसे पहली चीज कि वो पेपर लीक के खिलाफ नया कानून लेकर आएंगे। जो पेपर लीक होता रहता है आए दिन, आप सबको पता ही है, ट्विटर वगैरह पर आप सब मिलकर कैंपेन करते ही रहते हैं। तो यहां पर पेपर लीक ना हो, इसको लेकर एक सख्त कानून लाया जाएगा ताकि जो भी दोषी हो उसको कड़ी से कड़ी सजा हो। फिर इसके अलावा बोला गया है यहां पर जो वैकेंसीज हैं, गवर्नमेंट वैकेंसीज, इसको लेकर टाइम बाउंड मैनर में वो उसको फिल करने की कोशिश करेंगे। तीसरा यहां पर बोला गया है यंग वोटर्स के लिए कि जो भारत है उसको प्रिफर्ड डेस्टिनेशन बनाएंगे स्टार्टअप का, क्योंकि अल्टीमेटली BJP का यह कहना है कि हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा जो लोग हैं वो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाएं। फिर यहां पर बोला गया है रिगार्डिंग द मैन्युफैक्चरिंग, जितना ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग देश के अंदर होगा उतना ज्यादा हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकेंगे। तो बेसिकली BJP ये कह रही है कि हम चाहते हैं कि यहां पर जो गवर्नमेंट वैकेंसीज हैं वो तो फिल हो ही हो, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर जो प्राइवेट सेक्टर है उसको एक तरह से मजबूत किया जाए। और इसके अलावा आपने अक्सर मुद्रा के बारे में सुना होगा, मुद्रा लोन, जहां पर 10 लाख रुपए का लोन दिया जाता है ताकि कोई भी अगर पर्सन यहां पर अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो मुद्रा लोन के तहत कर सकता है। तो ये जो क्रेडिट प्रोग्राम है इसको फर्दर एक्सपैंड किया जाएगा और जो क्रेडिट लिमिट है इसको डबल किया जाएगा, 10 लाख से 20 लाख कर दिया जाएगा, ऐसा BJP ने अपने मैनिफेस्टो में कहा है। वहीं अगर हम Congress की बात करें तो देखिए उनका यह कहना है कि अनएम्प्लॉयमेंट की जो समस्या है देश के अंदर वो काफी ज्यादा है और इसलिए वॉर फुटिंग पर, मतलब तेजी से अनएम्प्लॉयमेंट को हम टैकल करेंगे। फिर इसके द्वारा बोला गया है, देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज लाई गई है Congress के द्वारा, वो ये है कि राइट टू अप्रेंटिसशिप एक्ट, जो भी पर्सन कॉलेज डिग्री प्राप्त करेगा, मतलब यहां पर एज लिमिट लगाई गई है 25 साल तक, अगर आप यहां पर कॉलेज से ग्रेजुएट हो रहे हैं या फिर डिप्लोमा होल्डर हैं तो हम आपको गारंटी देंगे। यहां पर Congress पार्टी ये कह रही है कि एक साल तक आपको अप्रेंटिसशिप करने का मौका दिया जाएगा, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो और पब्लिक सेक्टर में हो, और इसके लिए आपको 1 लाख रुपए भी मिलेंगे। फिर इसके अलावा बोला गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जितने भी लगभग 30 लाख वैकेंसीज हैं इसको जल्द से जल्द फुलफिल किया जाएगा। फिर इसके अलावा वन टाइम रिलीफ दिया जाएगा टू ऑल एप्लीकेंट्स जिन्होंने एग्जाम नहीं दे पाए कोविड के दौरान। फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2020 से लेकर 30 जून 2021 के बीच में जब कोविड पीक पर चल रहा था तो बहुत से बच्चे थे जो एग्जाम नहीं दे पाए थे, मिस कर गए थे, बुखार हो गया था, जो भी है, तो उनको वन टाइम यहां पर मौका देगी, ऐसा Congress पार्टी का कहना है अगर वो जीत कर आते हैं। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें सीनियर सिटीजन्स के लिए तो देखिए सबसे पहले BJP ने कहा है यहां पर कि आयुष्मान भारत योजना, आपको पता होगा इसके अंदर बेसिकली देश के जो 10 करोड़ गरीब परिवार हैं उनको 5 लाख तक का जो इलाज है वो मुफ्त में दिया जाता है। इंश्योरेंस है एक तरह का, आयुष्मान भारत योजना। और इसमें आप समझिए कि 50 करोड़ लोग इंक्लूड होते हैं, क्योंकि 10 करोड़ फैमिलीज हैं और हर फैमिली में 5 एवरेज में मान के चलें तो 50 करोड़ लोग कवर हो जाते हैं। तो यहां पर क्या है कि BJP का यह कहना है कि 70 साल से उम्र के जितने भी सीनियर सिटीजन्स हैं उन सबके लिए यहां पर हम लेकर आएंगे आयुष्मान भारत योजना। मतलब कि यहां पर अमीर गरीब सब लोगों के लिए एक तरह से इंक्लूड कर दिया जाएगा 70 इयर्स एंड अबव। और इसके अलावा यहां पर आपको पता है कि जब हम सीनियर सिटीजन्स की बात करते हैं तो अक्सर इच्छा होती है पिलग्रिमेज में जाने की, जो तीर्थ स्थल वगैरह होता है वहां पर जाने की। तो BJP का कहना है कि हम स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर जो कन्वीनियंट फैसिलिटीज हैं सीनियर सिटीजन्स के लिए सेक्रेड पिलग्रिमेजेस में, वो हम लेकर आएंगे। जहां तक Congress का सवाल है तो देखिए उन्होंने यहां पर कहा है rights of persons with disabilities जो एक्ट आया था 2016 में, उसको सही से इंप्लीमेंट नहीं किया गया है सीनियर सिटीजन्स के लिए, तो एक तो हम उसको स्ट्रिक्टली एनफोर्स करेंगे। फिर दूसरा उनका यह कहना है कि देखिए यहां पर पेंशन दिया जाता है, आ, आ, यहां पर जो नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम है उसके तहत यहां पर जो सीनियर सिटीजन्स है उनको मिलता है, विडोज हैं उनको मिलता है, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज उनको मिलता है। लेकिन जहां तक मेरा ख्याल है कि जो नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम है इसके तहत करीब तीन सौ रुपये दिया जाता है सत्तर, आई थिंक सत्तर या अस्सी साल तक, और उसके ऊपर जो है पाँच सौ रुपये दिया जाता है। तो Congress का ये कहना है कि ये जो पेंशन है उसको बढ़ाकर हम हजार रुपये पर महीना कर देंगे। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, रेल और रोड, स्पेशली रेलवे में आपको पता होगा पहले जो सीनियर सिटीजन है उनको छूट मिलता था सिक्सटी ईयर्स एंड अबव के, अब नहीं मिलता है, तो उसको हम रिस्टोर करेंगे, ऐसा Congress पार्टी का कहना है। फिर नेक्स्ट यहां पर किसान, आपको पता है फार्मर्स का मुद्दा पिछले कुछ साल से लगातार चल ही रहा है। इसी साल आपने देखा कि यहाँ पर जो फार्मर्स हैं वो भी प्रोटेस्ट करने आ गए थे, लेकिन यहाँ पर अब कहीं ना कहीं प्रोटेस्ट वो खत्म हो चुका है। लेकिन फार्मर्स को लेकर देखिए BJP ने यह कहा है कि जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है उसको हम फर्दर स्ट्रेंथन करेंगे ताकि एक्यूरेटली अगर किसी का फसल नुकसान हुआ है तो जल्द से जल्द उसको पेमेंट मिल सके। फिर इसके अलावा जो एमएसपी है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, आपको पता है ये काफी बड़ा मुद्दा बन गया था अभी रिसेंटली भी, तो यहाँ पर समय समय पर जो एमएसपी को इंक्रीज करना है वो भी हम करेंगे। लेकिन जहां तक Congress पार्टी का सवाल है तो देखिए उन्होंने कहा है कि जो, जो किसानों की मांग है लंबे समय से कि इसको लीगलाइज किया जाए, लीगल गारंटी दिया जाए कि कोई किसान अगर सरकार अनाउंस कर रही है कि इस फसल पर ये एमएसपी हम दे रहे हैं तो उसको गारंटी मिलनी चाहिए कि हाँ सरकार खरीदे। अभी तक सरकार सिर्फ गेहूं और अनाज खरीदती है, गेहूं और जो आपका राइस वाला है वो खरीदती है, लेकिन अब हम यहाँ पर जो भी एमएसपी प्रोवाइड करेंगे उसको लेकर लॉ लेकर आएंगे, लीगल गारंटी देंगे। और इसके साथ साथ यहाँ पर एक permanent commission on agricultural finance बनाएंगे। जैसे आपको पता है ना, फाइनेंस कमीशन होता है, हर पांच साल में बैठता है, कुछ उसी प्रकार से एग्रीकल्चर के लिए भी हम ये लेकर आएंगे। ये फार्मर्स के लिए अनाउंस किया गया है। जहां तक महिलाओं का सवाल है, देखो आज के डेट में महिलाओं का वोट, वोटिंग संख्या जो है ऑलमोस्ट 50% आप कह सकते हैं, थोड़ा कम है मेल से, लेकिन स्टिल आप देख पाओगे टोटल एलिजिबल वोटर्स 2024 में 96.8 करोड़ है।
इसमें से मेल्स की संख्या है 49.7 करोड़ और फीमेल्स की संख्या है 47.1 करोड़ और जो ट्रांसजेंडर्स हैं वो 48,000 है। तो वुमेन वोटर्स आपको पता है काफी इंपॉर्टेंट अगेन रोल प्ले करती हैं। तो यहां पर BJP का कहना है कि जो लखपति दीदी वाला हमने पूरा एक एम्पावरमेंट प्रोग्राम लेकर आया था उसको फर्दर एक्सपेंड करके 3 करोड़ रूरल वुमेन तक पहुंचाएंगे। 3 करोड़ जो रूरल एरियाज में महिलाएं हैं उनको लखपति दीदी बनाएंगे। फिर इसके अलावा यहां पर स्पेशली जो महिलाओं का हेल्थ का सवाल है, चाहे वो ब्रेस्ट कैंसर हो गया, एनीमिया हो गया, सर्विकल कैंसर हो गया, इस तरह की कई सारी जो हेल्थ बीमारियां होती हैं उसके ऊपर फोकस किया जाएगा और जो हेल्थ सर्विसेज है उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। फिर इसके अलावा जो वुमेन रिजर्वेशन बिल है, आपको पता है BJP लेकर आ रही है, सरकार लेकर आई थी, तो यहां पर उसको धीरे धीरे करके हम इंप्लीमेंट करेंगे, जिसके तहत 1/3 रिजर्वेशन पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर में दिया जाएगा। जहां तक Congress का सवाल है तो देखिए उन्होंने कहा है कि महालक्ष्मी स्कीम हम लेकर आएंगे। देखिए इसके अंदर बोला है Congress पार्टी ने कि हर पुअर इंडियन फैमिली में जो महिलाएं हैं, हर महिला को अनकंडीशनल कैश ट्रांसफर किया जाएगा। कितना? 1 लाख रुपए हर साल। आप समझ रहे हो? तो ये एक बड़ा अनाउंसमेंट किया गया Congress पार्टी के द्वारा कि 1 लाख रुपया पुअर, पुअर इंडियन फैमिली के अंदर। अब पुअर इंडियन फैमिली अब हो सकता है आगे चलकर इसको डिफाइन किया जाएगा कि यहाँ पर क्या पॉवर्टी लाइन के नीचे वाली फैमिलीज होंगी, क्या होंगी, वो अभी नहीं पता, लेकिन 1 लाख रुपए पर ईयर दिया जाएगा सभी पुअर महिलाओं को। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब्स हैं, नौकरियां हैं, उसमें 2025 से महिलाओं के लिए वन हाफ फिफ्टी परसेंट नौकरियां महिलाओं के लिए रिजर्व कर दिया जाएगा। फिर इसके साथ साथ जो वर्किंग वुमेन हैं, शहरों में रहती हैं, अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में रहती हैं, जो काम कर रही होती हैं, उनके पास रहने की सही सुविधा नहीं होती, तो यहां पर सावित्री बाई फुले हॉ-, हॉस्टल जो है हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर कम से कम लाया जाएगा कि एक हॉस्टल रहे ताकि जो वर्किंग महिलाएं हैं वो वहां पर रहकर काम कर सके। फिर इसके अलावा हेल्थ फॉर ऑल, जहां तक हेल्थ का सवाल है, अगेन स्पेशली आपको पता है कोविड की वजह से हेल्थ काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया है, तो इसके ऊपर भी काफी जो पार्टीज हैं वो फोकस करने लग गई हैं। जहां तक BJP का सवाल है तो उन्होंने कहा है कि जो पूरा नेटवर्क है एम्स का, इसको फर्दर स्ट्रेंथन किया जाएगा ताकि क्वालिटी हेल्थ केयर सभी देश के हिस्से में दे सकें। फिर इसके अलावा आपको पता है प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना, जिसके तहत, अ, अ, यहाँ पर जो, अ, लोग हैं, यहाँ पर जो गरीब, अ, परिवार हैं, उनको एक तरह से, अ, अ, हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है, इंश्योरेंस फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है, उसको फर्दर एक्सपेंड किया जाएगा। बेसिकली जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। और यहां पर जन औषधि केंद्र, आपको पता है जो, अ, high quality low cost medicine मिलता है, उसको भी यहां पर फर्दर एक्सपेंड किया जाएगा ताकि सस्ते दाम पर लोगों को सही मेडिसिन जो है मिल सके। जहां तक Congress पार्टी का सवाल है तो देखिए उन्होंने कहा है कि जब हमारी राजस्थान के अंदर सरकार थी तब वहां पर हमने एक मॉडल लेकर आया था कैशलेस इंश्योरेंस का 25 लाख रुपए तक, तो इसको हम यूनिवर्सल करेंगे, पूरे देश में लेकर आएंगे। फिर इसके अलावा यहां पर पब्लिक हेल्थ सेंटर में कहीं पर भी अगर आप जाओगे, हेल्थ चेकअप से लेकर आपको इलाज कराना हो, डिस्पेंसरी, जहां पर भी पब्लिक सेक्टर का रोल है वहां पर आपको मुफ्त इलाज किया जाएगा। फिर इसके साथ साथ हेल्थ को लेकर जो एक्सपेंडिचर है सरकार वो कम कर रही है, उसको हम बढ़ाएंगे। अभी अगर आप देखोगे सरकार के द्वारा जो भी एक्सपेंडिचर किया जाता है हेल्थ के अंदर वो करीब दो ढाई परसेंट के आसपास है ऑफ जीडीपी, ढाई परसेंट ऑफ जीडीपी। इसको बढ़ाकर दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक फोर परसेंट ऑफ जीडीपी हम ले आएंगे, ऐसा Congress पार्टी का कहना है। फिर इसके अलावा इकोनॉमी, आपको पता है अर्थव्यवस्था एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पहलू है जिसको लेकर कई पार्टीज जो है फोकस करना चाहती हैं। जहां तक BJP का सवाल है, उन्होंने कहा है कि अगले वाले टर्म में हमारी गारंटी है कि Bharat third largest economic power बन जाएगा। फिर इसके अलावा उनका कहना है कि we will continue to demonstrate low inflation. तो BJP पार्टी का एक हमेशा से ये कहना है कि हम इन्फ्लेशन को थोड़ा सा कंट्रोल करके रखते हैं, डबल डिजिट में नहीं होने देना चाहते जैसे 2009-10 में देखने को मिला था। तो अभी अगर आप देखोगे इन्फ्लेशन करीब पाँच परसेंट के आसपास देखने को मिलेगा, तो उसी के आसपास हम उसको मेंटेन रखना चाहते हैं। फिर इसके अलावा हमारे देश की जीडीपी बढ़ सके इसके लिए जो एम्प्लॉयमेंट है उसके ऊपर फर्दर फोकस किया जाएगा। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्पेशली, लोग खुद से काम करें, अपना बिजनेस चलाएं, वो हम कमिटेड हैं कि इसको लेकर और ज़्यादा फोकस करेंगे। और इसके साथ साथ जो भी टैक्स पेयर्स हैं, ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स, उनको हम इंपॉर्टेंट रोल मानते हैं आ, हमारी देश की अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए, तो हम उनको ऑनर करेंगे, मतलब कि हम उनको परेशान नहीं करेंगे। अगर आप टैक्स पे कर रहे हो तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके साथ हैरेसमेंट किया जाए। फिर इसके अलावा जहां तक Congress पार्टी का सवाल है तो उन्होंने कहा है कि जीडीपी हम अगले 10 साल में डबल कर देंगे। अभी अगर आप देखोगे हमारी जीडीपी करीब 3.7 ट्रिलियन डॉलर के आसपास देखने को मिलेगी, तो इसको डबल किया जाएगा अगले 10 साल में। फिर इसके अलावा Congress पार्टी ने कहा है कि इकोनॉमी के अंदर जो गिग वर्कर्स होते हैं उनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। गिग वर्कर्स बेसिकली जो फ्रीलांसिंग करते हैं ना, स्पेशली जोमेटो, स्विगी और फिर और भी जितने भी काम होते हैं जहां पर फ्रीलांसिंग का होता है, तो वहां पर उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा, सोशल सिक्योरिटी उनके लिए प्रोवाइड किया जाएगा। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो टैक्स पॉलिसीज है, आपने सुना होगा जीएसटी वगैरह को लेकर Congress पार्टी ने काफी विरोध किया था। तो यहाँ पर Congress का कहना है कि देखिए जीएसटी में कई सारे टैक्स हैं, उसको हटाकर एक सिंगल टैक्स हम लाने की कोशिश करेंगे। तो जो टैक्स पॉलिसीज हैं एम्प्लॉयमेंट के टुवर्ड्स, वेजेस के टुवर्ड्स, उस तरफ ढालने की कोशिश की जाएगी। जहां तक एजुकेशन का सवाल है, BJP आप देख सकते हो उनका कहना है कि we will continue to upgrade the existing institution. यहां पर फंडिंग के माध्यम से, इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन के माध्यम से और ज्यादा इंस्टीट्यूशंस बनाए जाएंगे। फिर इसके अलावा बोला गया है कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में, उसके अकॉर्डिंगली जो करिकुलम वगैरह है, अब स्पेशली क्या होता है कि आज के डेट में जो इंडस्ट्रीज वगैरह है उनको स्किल्ड लेबर चाहिए, तो इंडस्ट्रीज के हिसाब से हम यहां पर जो स्किल्ड एजुकेशन है वो यहां पर प्रोवाइड करेंगे। फिर जहां तक Congress पार्टी का कहना है, देखिए उन्होंने एक बड़ा अनाउंसमेंट ये किया है कि राइट टू एजुकेशन, आपको पता है अभी फोर्टीन ईयर्स तक, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स तक यहां पर राइट टू एजुकेशन इंक्लूड किया जाता है, जिसके तहत एट्थ क्लास तक आपको फ्री शिक्षा मिल जाती है। तो Congress पार्टी का कहना है कि हम क्लास ट्वेल्थ तक जो राइट टू एजुकेशन है उसको फर्दर एक्सटेंड कर देंगे ताकि फ्री एजुकेशन मिल सके क्लास ट्वेल्व तक। फिर इसके अलावा जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें कई सारे चेंजेस की जरूरत है, वो हम चेंजेस करेंगे। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो फोकस है वो स्टेम सब्जेक्ट्स में किया जाएगा, जो साइंस, टेक्नोलॉजी, आ, आ, आपका इंजीनियरिंग हो गया, मैथ्स हो गया, तो उन सब पर फोकस किया जाएगा ताकि साइंटिफिक टेम्पर बच्चों का बढ़ सके। फिर इसके अलावा नेशनल सिक्योरिटी, अगेन आपको पता है काफी बड़ा मुद्दा बना रहता है कि कैसे हमारा देश सुरक्षित रहे। तो BJP का कहना है कि देखिए एक तो यहां पर हमें मिलिट्री थिएटर कमांड्स की जरूरत है। थिएटर कमांड्स बेसिकली क्या होगा कि जैसे मान लो अभी आपको तीन डिवीजन देखने को मिलता है, ठीक है, नेवी, आर्मी और एयरफोर्स, ठीक है। तो अब क्या होगा इसको लेकर कि ईस्टर्न कमांड, जैसे ईस्टर्न वाले साइड, फिर वेस्टर्न वाले साइड, ठीक है, तो इस तरह के अलग अलग थिएटर कमांड्स बनाए जाएंगे। जो ओशन वाला है नीचे, इंडियन ओशन वाला, उसके लिए अलग बनाया जाएगा, तो उसमें सभी सेना इंक्लूडेड होगी ताकि कोऑर्डिनेशन वगैरह बेहतर तरीके से हो सके, तो वो इंप्लीमेंट किया जाएगा। फिर इसके अलावा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मजबूत किया जाएगा, स्पेशली जो हमारे बॉर्डर एरियाज हैं, इंडो चाइना हो गया, पाकिस्तान के साथ बॉर्डर, म्यांमार के साथ आपको पता है अभी रिसेंटली कितनी इश्यूज हुए हैं, तो वहां पर फेंसिंग वगैरह का काम। फिर इसके अलावा बोला गया कि लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, वहां पर जो लोग रह रहे हैं, जो परेशान हैं, उनको उनको हमारी स्कीम पहुंच सके, वेलफेयर स्कीम पहुंच सके, इसके लिए हम फर्दर काम करेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर जो आर्म्ड फोर्सेज हैं, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं, उनको जो state of the art weapons होते हैं, नए नए प्रकार के सिस्टम्स हो गए, गन हो गया, तो वो सारी चीज़ें हम प्रोवाइड करेंगे ताकि वो सही तरीके से एक देश की सुरक्षा कर सके। फिर जहां तक Congress का सवाल है, देखिए सबसे बड़ा अनाउंसमेंट उन्होंने किया है कि जो अग्निपथ स्कीम लाई गई है, यहां पर चार साल के लिए आपको आपको पता है भर्ती किया जाता है, छः महीने का ट्रेनिंग होती है, उसके बाद इसमें से 25 परसेंट जो भी पास होते हैं उसमें से उनको रेगुलर आर्मी में जो है ज्वाइन करा दिया जाता है। तो एक तो जो अग्निपथ स्कीम है उसको हटा दिया जाएगा, स्क्रैप कर दिया जाएगा। फिर इसके अलावा Congress का कहना है कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी, एक इसको लेकर हम स्ट्रैटेजी लेकर आएंगे, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजी, कैसे देश की सुरक्षा किया जाए। फिर इसके अलावा न्यू ऑपरेशनल डायरेक्टिव हम जारी करेंगे टू फ्रंट चैलेंज के लिए, मतलब टू फ्रंट चैलेंज मतलब चाइना और पाकिस्तान, उससे हम कैसे निपट सकते हैं, इसके लिए एक नया ऑपरेशनल डायरेक्टिव जारी किया जाएगा। और इसके अलावा जो सीडीएस का अपॉइंटमेंट है उसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आपको पता है नया पोस्ट बनाया गया था 2020 में, बिपिन रावत जी सबसे पहले सीडीएस थे हमारे देश के। तो यहां पर जो ट्रांसपेरेंसी और मिलिट्री कंसेंसस है वो हम लाने की कोशिश करेंगे। और जो वन रैंक वन पेंशन है, Congress का कहना है कि जो BJP लेकर आई है वो सही नहीं है, जो यूपीए की सरकार ने 2014 में अनाउंस किया था वो वाला वन रैंक वन पेंशन हम लेकर आएंगे। और फाइनली जाने से पहले यहां पर जो आखिरी वाला है वो है आपका एनवायरमेंट। देखिए एनवायरमेंट भी आज के डेट में आप देख रहे होगे, चाहे आप कोई भी चीज ले लो, एनवायरमेंट का स्पेशली वहां पर उसका मेंशन होता ही है, चाहे इंडस्ट्रीज लगाई जा रही हो, एम्प्लॉयमेंट हो, कुछ भी हो। तो यहां पर आप देख पाओगे जो BJP है उनका कहना है कि जो clean national clean air programme है उसको हम इंश्योर करेंगे कि वो अपना जो टारगेट है वो अचीव कर सकें। और 60 शहरों में 2029 तक जो नेशनल एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड होता है वो हम अचीव करने की कोशिश करेंगे। फिर इसके अलावा बोला गया है कि जो मेजर रिवर्स हैं, नदियां हमारे देश के अंदर, उनका हेल्थ सही रहे, क्लीनलीनेस रहे, गंगा यमुना जितने भी हैं बेसिकली मेजर रिवर्स, उनका हम इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करेंगे। Congress पार्टी का जहां तक कहना है, उन्होंने भी लगभग ऐसी चीजें कही हैं कि नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम हो गया, उसको हम अर्जेंटली टैकल करेंगे, एयर पोल्यूशन वगैरह जो होता है। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन हो गया, क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी हो गया, वो एक इंडिपेंडेंट हम अथॉरिटी लेकर आएंगे ताकि देश में जो एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड है वो सही तरीके से मॉनिटर हो सके और एनफोर्स हो सके। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग, मतलब मैंने कोशिश किया कि जो भी एक एक करके जो सेगमेंट वाइज आपको बता सकें ताकि आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाए कि यहाँ पर कौन सी पार्टी क्या कहना चाह रही है। तो आपका क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा एंड आई होप कि आपको लगभग सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो हमारे देश में कौन सी गवर्नमेंट कंपनी है पहली जिसको प्राइवेटाइज किया गया था? चार ऑप्शन है यहाँ पर, इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you.